अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome करता हूं आपका Trending Today में। इस बार Tamasha Season 3 में डबल इविक्शन मुतवक्के हो सकती है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि तमाशा सीज़न ख़त्म होने में अब बस चंद ही दिन बचे हैं। जैसा कि हमें बताया गया था कि Tamasha Season 3 64 डेज़ का होने वाला है, तो इस हिसाब से बाकी दो ही हफ्ते बचे हैं। और देखा जाए तो Tamasha Season 3 में अब तक 11 कंटेस्टेंट्स टिके हुए हैं। इस हिसाब से लगता है कि हर वीक दो दो कंटेस्टेंट्स निकलेंगे या फिर मिड वीक एलिमिनेशन भी पॉसिबल हो सकती है। ऐसे में आज की वीडियो में हम देखेंगे कि VOTING TREND क्या चल रही है इस वीक की एलिमिनेशन के बारे में। इस वीक एलिमिनेशन के लिए जो कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड हैं वो हैं दानिया अनवर, अनम तनवीर, माही बलोच, जुनैद खान और साइमा बलोच। अब तक की VOTING TREND पर हम नज़र डालें तो हमें पता चलता है कि साइमा बलोच सबसे आगे है, तो साइमा बलोच को कोई ख़तरा नहीं एलिमिनेशन का। ये साइमा बलोच बखूबी जानती है, इसलिए वो टास्क में भी इतना परफॉर्म नहीं करती, लेकिन उनकी बाकी की जो हरकतें हैं और बाकी की जो परफॉर्मेंस है इस शो में, उसको लेकर फैंस उसको ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और वो खुद भी प्रिटी श्योर हैं कि वो कहीं नहीं जा रही, वो फिनाले में तो पक्की हैं। इस VOTING TREND में जो दूसरे नंबर पर सबसे आगे है वो है अनम तनवीर। तो पॉसिबल है कि अनम तनवीर भी इस वीक घर ना जाए अब तक की वोटिंग के ट्रेंड के हिसाब से, लेकिन you never know, कुछ भी हो सकता है, एक शॉकिंग एलिमिनेशन भी हो सकती है। और VOTING TREND के हिसाब से जो बॉटम टू कंटेस्टेंट हैं वो हैं माही बलोच और जुनैद। ये तो हम कह सकते हैं कि मुतवक्के एलिमिनेशन इन दो कंटेस्टेंट में से एक ही हो सकता है, लेकिन ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है इस वीक डबल एलिमिनेशन हो, और अगर डबल एलिमिनेशन होती है तो ये दोनों कंटेस्टेंट घर से बेघर हो सकते हैं। वेल दोस्तों, हम आप लोगों से गुजारिश कर सकते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और ये वीडियो उन लोगों तक शेयर करें जो ऐसी वीडियोस देखना पसंद करते हों। मैं कोशिश करूंगा कि Tamasha Season 3 की हर न्यू अपडेट आप लोगों के लिए सबसे पहले लाऊं, और मेरी ये भी कोशिश होगी कि अब से मैं रोज़ाना एक वीडियो डालूं और Tamasha Season 3 के एपिसोड्स पर भी रिव्यू करूं। इसके लिए मुझे आप लोगों की सपोर्ट की नीड है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि मुझे किन चीज़ों की इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, वो मैं बखूबी करूंगा और आप लोगों तक हर नई अपडेट जल्द से जल्द कोशिश करूंगा कि पहुंचाऊं।